नमस्ते फ्रेंड्स, आज का रेसिपी है Coconut Suji और चॉकलेट के कॉम्बिनेशन में बना बिल्कुल नया हटके स्वाद वाला एक Sandesh. इसका स्वाद बिल्कुल अमेजिंग है, हल्का क्रिस्पी, थोड़ा नटी और चॉकलेटी। इसका रेसिपी है बहुत ही आसान, चलिए झटपट रेसिपी स्टार्ट करते हैं। ले लिया है मैंने एक नारियल और घर का किसी भी एक कप को सेट कर लीजिए। उसी कप से एक कप चीनी, एक कप Suji और आधा कप दूध ले लीजिए। नारियल को कूट लिया है मैंने और चीनी को मिक्सी में ग्राइंड कर लिया है। नेक्स्ट ओवन पे पैन बैठाइए, एक चम्मच घी दे दीजिए, फ्लेम को मीडियम रखिए और Suji को हल्का फ्राई कीजिए। कंटिन्यू Suji को हिलाते रहना है और Suji का कलर जब हल्का ब्राउनिश आ जाए उस वक्त आप ऐड कर दीजिए ग्रेटेड Coconut. अब दोनों को एक साथ मिक्स करके भूनना है और फ्लेम को रखिए लो या मीडियम। पाँच सात मिनट तक भूनिए। भूनते हुए जब नारियल से एक मीठा सा खुशबू आने लगे तब समझ जाइए कि नारियल भून चुकी है, उसकी कच्चापन चला गया। भुना हुआ नारियल और Suji का मिक्सचर एक पॉट पे खाली कर लीजिए। नेक्स्ट, कढ़ाई को धोना नहीं है, उसी कढ़ाई को आप ओवन पे बैठा लीजिए और दे दीजिए आधा कप दूध। और दूध जैसे बॉयल होना स्टार्ट कर दे उसमें मिला दीजिए चीनी का पेस्ट। मीडियम फ्लेम में मिक्सचर को हिलाते रहिए और चाशनी जैसे ही थोड़ा गाढ़ा हो उसमें ऐड करिए एक चम्मच कोको पाउडर। फ्रेंड्स, इस मिक्सचर को कंटिन्यू हिलाते रहना है, बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है। हिलाते हिलाते इस लिक्विड का कंसिस्टेंसी जब थोड़ा थिक्की लिक्विड और चॉकलेटी हो जाए उस वक्त आपको ऐड कर देना है वो भुना हुआ ना Coconut और Suji का मिक्सचर। इन सारे इंग्रेडिएंट को आप ऊपर नीचे करके अच्छे से मिक्स कर लीजिए और मीडियम फ्लेम में भूनते रहिए। पाँच मिनट भूनते ही आपको समझ में आएगा कि नारियल पैन पे चिपक रही है। इस वक्त आप हाथों में लेकर चेक करिए, अगर ये मिक्सचर बिखर नहीं रही है, बन जा रही है तो समझिए आपका फ्राइंग कंप्लीट है। मान लीजिए आपने बड़ा साइज़ का नारियल ले लिया है या फिर Suji का क्वांटिटी ऊपर नीचे हो गया है, बन नहीं रही है, उस वक्त आप और थोड़ा चीनी ऐड कर दीजिए और फिर इसको मिक्सचर को चलाइए तो देखिए एडजस्ट हो जाएगा। अब Sandesh का शेप अब Sandesh का शेप देने के लिए मैंने ले लिया है एक ट्रे। घर पे सोन पापड़ी आती है ना, उसी का ट्रे को मैंने धोकर सुखा लिया है। इस ट्रे को घी से ग्रीस कर लेना है और पूरा भुना हुआ मिक्सचर को इसमें डाल लेना है। फ्रेंड्स देखिए इसका कलर कितना अमेजिंग चॉकलेटी आया है। इसे झटपट उस ट्रे के अंदर सेट करिए और हाथों से प्रेस करके पूरा सेट कर दीजिए ताकि अंदर कोई भी एयर बबल्स ना रहे। फ्रेंड्स इसमें Suji और चीनी है, इसलिए ठंडा होते ही इसका कटिंग शेप सही नहीं आएगा, इसलिए तुरंत ही हमें इसे कट लगाना है। एक चाकू को घी से ग्रीस कर लीजिए और स्क्वायर शेप में काट लीजिए।
ऊपर से गार्निश करने के लिए मैंने ले लिया है हर्शिस का चॉकलेट सिरप और काजू बादाम। सिरप को कट करके मैंने ऊपर से जिगजैग वे पे स्प्रेड किया है और हर एक स्क्वायर बॉक्स के ऊपर काजू बादाम चिपका दिया है। अब इस बॉक्स को आधा घंटा ऐसे ही छोड़ दीजिए, वो सेट हो जाएगी। और उसके बाद आप चाकू की मदद से एक कॉर्नर में धीरे से उठाइए, पूरा बॉक्स निकल के आ जाएगा और एक एक पीसेस हल्का हल्का स्क्वायर पीसेस आप उसे तोड़कर निकाल लीजिए। देखिए संदेश के शेप में पूरा आ जा रहा है और अब इसे सर्व कीजिए। इसका स्वाद बहुत ही अमेजिंग और बिल्कुल हटके है। फ्रेंड्स, अगर रेसिपी पसंद आए तो आपसे निवेदन है कि प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर चैनल पे न्यू है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और घर पे ज़रूर एक बार ट्राई कीजिए और अपना एक्सपीरियंस कमेंट सेक्शन पे शेयर कीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक ले गुड बाय।